वैलन्टाइन वीक की शुरुवात हो चुकी है और आज सब लोग हगडे मना रहे हैं आखिर क्यों जरूरी होता है किसी अपने के गले लगना अगर आपको फिल्म मुना भाई MBBS याद हो तो उसमें संजय दत हर चीज का हिलाज एक जादू की चप्पी में ढूंड लेते हैं दरसल फिल्म में दिखाई ये बात विज्ञान के नजरिये से भी सही साबित होती है विशेशक्यों के अनुसार स्वास्त की दृष्टी से भी गले लगने के बहुत से फायदे हैं आईए जानते हैं कि एक जादू की चप्पी क्या कमाल कर जाती है स्ट्रेस कम करता है हक अगर आपके मित्र या परिवार का कोई सदस से परिशानी में हो तो उसे गले लगाईए एक जादू की चप्पी से उनके तनाव का लेवल काफी कम होगा बग्यानिक मानते हैं कि किसी की आत्मियता से छूने या गले लगाने से व्यक्ति का मानशिक तनाव तुरंद कम हो जाता है सेहत के लिए है फायदे मन्त गले लगने से तनाव कम होगा और इससे सेहत पर भी सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा एक शोद में सामने आया कि जिन लोगों के पास भावनात्मक रूप में मजबूत सपोर्ट सिस्टम होता है वे जल्द बिमार नहीं पड़ते अगर बिमारी उन्हें जकड भी ले तो उन लोगों के सिम्टम सीवियर नहीं होते दिल का रखे ख्याल जादू की जब बिमाग का ही नहीं दिल का भी ख्याल रखती है एक शोद में पाया गया जो लोग अपने साथी को गले लगाते हैं उनका ब्लड प्रेशर और हाट रेट उन लोगों के मुकाबले ठीक रहता है जो शारेरिक पर्ष से दूर रहते हैं हमारे शरीर में ऑक्सिटोसिन नाम का एक हॉर्मोन पाया जाता है जिससे विज्ञानिक कडल हॉर्मोन भी कहते हैं जब हम किसी को अपने गले लगाते हैं या उनका हाथ ठाम कर बैठते हैं तो ये हॉर्मोन रिलीज होता है इसी की वज़े से लोगों का मानसिक तनाव और नकारात्मकता भी कम हो जाती है हालंकि विज्ञानिकों का मानना है कि हॉर्मोन महिलाओं पर ज़्यादा असर डालता है इसलिए माये जब अपने बच्चों को सीने से लगा कर रखती हैं तो वे जादा खुश रहती हैं डर और दर्द होता है दूर गले लगने से डर और दर्द भी दूर होता है वज्ञानिकों द्वारा किये गए शोद के अनुसार जब दर्द हो या व्यक्ति किसी बात से डरा हुआ हो तो तुरंद किसी अपने के गले लग जाना चाहिए इससे उनके मन में स्थिरता आएगी